Hello everyone, very very good morning. आज बहुत अर्ली मॉर्निंग मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूं और आज काफ़ी सारे बच्चों का डिमांड था सर पेपर का सॉल्यूशन डाल दो, ऑनर्स का भी प्रोग्राम का। मैंने दोनों ही सॉल्यूशन कर दिया है और दोनों आपके सामने डिस्प्ले भी मैं कर देता हूँ। पूरा सॉल्यूशन एक एक करके कराने का फ़ायदा नहीं है, आपके बहुत सारे क्वेश्चन तो आपके नोट्स में ही थे, टेन ईयर के जो थे उसमें से आपने ढूंढ भी लिए होंगे होपफुली, जिसने नहीं ढूंढा वो देख लेंगे। तो सर सबसे पहला हमारा क्वेश्चन नंबर आता है सर वन, ये बीकॉम ऑनर्स के पेपर की बात कर रहे हैं हम। वन, वन का सॉल्यूशन मैंने यहाँ डाल दिया है। क्वेश्चन के की पॉइंट हाईलाइटेड करता जाऊंगा मैं। सर इस क्वेश्चन में क्या कहता था कि एक कंपनी है, एक परचेज करता है जिसकी कॉस्ट हमारी एक लाख रुपए है और रिमेनिंग लाइफ उसका टेन ईयर है। बहुत पुरानी बातें कर रहे हैं, तो यानी सर एक ओल्ड मशीनरी है ये, और उसने एक ऑटोमेटिक मशीन दो साठ का खरीदा। तो सर मैंने यहाँ पे क्या करा, देखिए हमारा एक पुरानी मशीनरी था और जिसकी लाइफ ये था, नई मशीनरी इतने का खरीद लिया, कितने का खरीद लिया सर ये, इसका साल्वेज वैल्यू ये मैंने यहीं पे लिख लिया है। अब आगे कहता है the expected life of salvage value बीस हजार। बोलता है कि भैया बीस हजार रुपए का साल्वेज वैल्यू, पूरा क्वेश्चन लिख लिया है। कहता है इस क्वेश्चन मशीन को लगाने के बाद सेविंग इतना होगा, तो आउटफ्लो कितना निकाल लिया हमने, ये निकाल लिया आउटफ्लो। कैसे निकाला हमने सर, जो पुरानी मशीन है ना उसको अस्सी का बेच देगा, कहाँ कहता है कि ऑफर कर देता है इतने का, तो सर दो साठ में से अस्सी गए तो हमारे एक अस्सी का हमारा लगभग लगभग कॉस्ट जाएगा। इसका मैं पीडीएफ भी डाल दूंगा और पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे भी डाल दूंगा और पीडीएफ जो हमारे कोर्स के अंदर बच्चे एनरोल हैं उनको भी मिल जाएगा ये सारा। सर कैश फ्लो आपका निकाल लिया हमने, कैसे निकाला कैश फ्लो सर, क्योंकि डेप्रीशिएशन इंक्रीमेंटल होगा, पहले दस हजार डेप्रीशिएशन लगता था, हमने सॉल्व कर लिया इसको, और बाद में डेप्रीशिएशन ये, तो इतना इंक्रीमेंटल हुआ। तो सर सेविंग ये था, इंक्रीमेंटल डेप और नॉर्मली जैसे करते थे। अब पीवीएफ मैंने टेबल ना करके ऐसे कर दिया कि ये हमारे जितने भी फैक्टर है कितने साल का है सर, ये लाइफ इसकी दे रखी है दस साल, तो दस साल की इनकम कांस्टेंट है, तो दस साल का हमने निकाल लिया। क्या पीवीएएफ निकालना आता है कैलकुलेटर पे जीटी बटन करके जो निकालते हैं, ठीक है ना। उसके बाद सेविंग पे भी मैंने निकाल लिया और ये हमारा हो गया। तो हम क्या करेंगे सर, रिप्लेस कर देंगे क्योंकि एनपीवी हमारा पॉजिटिव आ रहा है। इसमें एक नोट जरूर दे दीजिएगा, नोट ये दीजिएगा कि सर हमने कैपिटल गेन को नहीं बोला हुआ क्वेश्चन में तो हमने इग्नोर किया। तो सर क्वेश्चन वन था, वन का ए पार्ट थ्योरी था, मैं question paper भी अपलोड कर दूंगा और बी पार्ट हमारा प्रैक्टिकल है। चलिए सर अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ए का और का बी पार्ट।
ये भी सॉल्व कर दिया है क्वेश्चन, बड़ा ही आसान क्वेश्चन आया था ये भी ऑनर्स के अंदर। तो सर इसके सॉल्यूशन की हम अगर बात करें तो अगेन एनपीवी पे बताया हुआ है कि भैया इसको हम एक्सेप्ट करेंगे नहीं करेंगे। तो मैंने इसको कैसे करा, ईयर रखा मैंने और ईयर के साथ साथ मैंने एक साल, दो साल, तीन साल करा। सबसे पहले प्रॉफिट बिफोर जो कि ये दे रखा था हमें सारा ये लिख लिया। डेप्रीशिएशन अस्सी अस्सी अस्सी। सर डेप्रीशिएशन कैसे आया? वेरी सिंपल सी बात है, हमारी मशीनरी जो थी ना वो आपको दे रखा था पांच लाख का था, पांच लाख में से आपका स्क्रैप एक लाख का था तो बचा चार लाख। चार लाख को आप पांच से डिवाइड करेंगे तो एट्टी आ जाएगा एसएलएम के हिसाब से। तो एट्टी एट्टी हमने हर बार निकाल दिया। टैक्स आपको दे रखा था सर, टैक्स कितना दे रखा था आपको क्वेश्चन में, आपका टैक्स दे रखा है फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट निकाल के कैश फ्लो इस तरीके से हमने अरेंज कर लिया। इसके बाद पीवी फैक्टर मैंने यहीं पे दिखा के और इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दिया। मल्टीप्लाई करने के बाद सर ये आ गया। मैं ये वीडियो जो बच्चे देख रहे हैं ना तो मैं पूरा नहीं करा रहा, मुझे पता है आप लोगों ने प्रैक्टिस अब तक कर लिया होगा, इसलिए मैं लास्ट में वीडियो डाल रहा हूँ। जस्ट एक गो थ्रू करना और इस पेपर को एकदम हंड्रेड परसेंट अपने पेपर में सोच लेना कि ऐसा ही आएगा। आप जो प्रैक्टिस कंटिन्यू रख रहे हैं ना वही करते रहिएगा। चलिए सर, तो इसके बाद हमने क्या करा सर, मैंने यहाँ पे पीवी कैश इन फ्लो, वैसे तो टोटल करके कॉलम नहीं, मैंने इन सभी को क्या करा, इन सभी को ऐड कर दिया यहीं पे और ये आ गया हमारा। आउटफ्लो कैसे निकाला सर? आउटफ्लो के अंदर एक तो टर्मिनल आउटफ्लो था क्योंकि कॉस्ट था, वर्किंग कैपिटल था, और एक ना आपका एक वर्किंग कैपिटल ये था, और एक बोलता है वन ईयर के एंड में लगेगा, तो वन ईयर का पीवी फैक्टर लेके हमने ये निकाल लिया। इतना पैसा हमारा आउटफ्लो हो रहा है। इनफ्लो की बात करें तो एक तो स्क्रैप मिल जाएगा हमें, आ, दसवें पांचवें साल में स्क्रैप, तो पांचवें साल का ये ले लिया, और वर्किंग कैपिटल भी वापस मिल जाएगा तो उसका भी हमने ये ले लिया। टोटल टर्मिनल से इनफ्लो ये होगा और ये, तो अल्टीमेटली मैंने इन दोनों को माइनस करके यहाँ दिखा दिया, तो टर्मिनल से फ्लो हमारा नेट में ये है और रेवेन्यू फ्लो ये है, तो इसका मतलब पॉजिटिव आया है, ये हमें क्या कर लिया, एक्सेप्टेड कर लिया। सर ऑनर्स का ये था सेकंड। आ जाते हैं सर अब आगे, सर थर्ड का बी पार्ट, फर्स्ट था हमारा ये, और फर्स्ट के बाद सेकंड क्वेश्चन कहाँ गया, सेकंड कहाँ गया, सेकंड कर लेते हैं पहले। ये रहा सेकंड का B part, A part theory था, सेकंड का बी पार्ट था, शायद थोड़ा ब्लर हो, मैं इसका पीडीएफ दे दूंगा आपको। तो सर इसके अंदर बहुत सिंपल, और इनफैक्ट ये एग्जाम में आया हुआ ही क्वेश्चन है। ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट दे रखा था एमएम अप्रोच यानी वैल्यू ऑफ फर्म का, और ये केओ निकालना था वैल्यू ऑफ फर्म से, सॉल्यूशन कर दिया है और आपका आ, बहुत सिंपल है, तो आप देख लीजिएगा आर्बिट्रेज प्रोसेस से क्या होता है हमारा, नहीं होता। एक सेकेंड, शायद मैंने क्वेश्चन गलत तो रिप्लेस नहीं कर दिया, Structure calculate the value of two firm arbitrage process would be initially MM approach. हाँ ठीक है, आर्बिट्रेज प्रोसेस तो इसके अंदर दोनों का हमने क्यू निकाल लिया और दोनों का वी भी हमने निकाल लिया है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं था। लीवर्ड अनलीवर्ड और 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 हम्म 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 ये क्वेश्चन नंबर जो टू है, एक मिनट देख लेता हूँ ऑनर्स का कौन सा आया था, क्योंकि शायद गलत रिप्लेस हो गया। एनीवेज आ, इसका आंसर जो है एक लाख एक लाख पचास हजार पचास हजार पचास हजार, वी आ गया इसका ये, इसका वी आ गया ये। टैक्स रेट दे रखा है क्या? नहीं दे रखा सर टैक्स रेट, बिल्कुल ठीक, इसी का आंसर है, कोई दिक्कत नहीं। अगर टैक्स रेट होता ना तो दूसरे तरीके से प्रोग्राम में आया था, वो मैं दिखाऊँगा आपको। तो क्वेश्चन दूसरे का बी है, दूसरे का बी के बाद सर ये हमारा आ जाता है अब थर्ड, थर्ड का बी पार्ट, थर्ड का बी पार्ट आ जाता है हमारा क्वेश्चन। सर ये हमारा दे रखा था, इनफैक्ट ये भी कहूँगा ये क्वेश्चन गिवन था, हमने करा भी था पहले, उसी में से आया हुआ था। ऑनर्स का पेपर अभी भी ऑनर्स का ही चल रहा है, तो इसका सॉल्यूशन नॉर्मली हमें क्या निकालना था सर, ईपीएस निकाल लिया हमने। ईपीएस के बाद फिर फाइनेंशियल ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता है, दोनों के इंटरेस्ट को ऐड कर देना, पीडी को और इंटरेस्ट को, यानी पीडी और प्लस में इंटरेस्ट को ऐड कर दो, हो गया फाइनेंशियल। मैंने टेन ईयर में ना एक सवाल में आ, नीचे प्रेफरेंस शेयर वन माइनस टी कर रखा है, वो हट चुका है सिलेबस में, तो उसको आप इग्नोर कर दीजिएगा। तो सर ये है, बहुत इजी सवाल आया हुआ था। इसके बाद आ जाते हैं हम सर, ये है थर्ड का बी पार्ट, थर्ड का बी पार्ट आया था हमारा ये सर, क्या था हमारा थर्ड का बी पार्ट, और इसके अंदर आया हुआ था सर हमारा टोटल एक वर्किंग कैपिटल का क्वेश्चन, जिसके अंदर वर्किंग कैपिटल करना था। बहुत ही आसान क्वेश्चन, सिंपल सी चीजें दे रखी थी आपको, सारे यूनिट कंपोनेंट्स दे रखा था, और इस टाइप के क्वेश्चन हमने कई एक क्वेश्चन किए हुए हैं, तो ऐसा नहीं है सिर्फ डिजिट चेंज हुआ है। आप देखेंगे ना ध्यान से ऑनर्स वाले पेपर में तो डिजिट चेंज, मैं सॉल्यूशन सामने रख रहा हूं ताकि आप फटाफट से करके देख लें, ठीक है। ये सर क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार में फिर से पूछ लिया गया operating leverage combine leverage. Sir फटाफट निकाला और क्या परसेंटेज इंक्रीज होगा ये। कुछ बच्चे पूछेंगे सर ये कैसे आए नहीं आए, सर ये वीडियो में मैंने बहुत डिटेल में डिस्कस किया है, उसके बाद ये फॉर्मूला मान लो, और फॉर्मूले की शीट भी मैंने दे रखी है, जिन बच्चों को दिक्कत होगा मेरे दिमाग से निकल गया तो फॉर्मूले की शीट आपको आज मिल जाएगी।
सर इसके बाद डब्ल्यू ए सी सी का क्वेश्चन आया हुआ था और यहाँ पे इंफॉर्मेशन गिवन था और क्वेश्चन फाइव का भी। कई बच्चों का यही सवाल है सर मार्केट एक वीडियो के अंदर मैंने थोड़ा सा टेन ईयर के अंदर गलत है, टेन ईयर के अंदर मैं बोल दूं एक क्वेश्चन गलत है। एक्स वाई वाला पंद्रह करोड़ वाला, एक्स वाई का पंद्रह करोड़ वाला था वो क्वेश्चन, ग्यारह या पंद्रह करोड़ का, तो यहाँ पे मैंने बुक वैल्यू ले लिया है। तो सर बुक वैल्यू नहीं लेना, वहां पे मार्केट वैल्यू एनपी जो होता है ना, मार्केट वैल्यू जो आई थिंक सेवेंटी फाइव है, तो सेवेंटी फाइव से करना है, ध्यान रखिएगा। बहुत बच्चों ने पूछ लिया ये क्वेश्चन, तो ये था हमारा उसी पैटर्न पे ये क्वेश्चन भी सेम आया हुआ था, मैंने इसको सॉल्व कर दिया। इसके आंसर को देखिए आप समझ जाइएगा, पहले हो सकता है मे बी कुछ मैंने आ, गलत कैलकुलेशन कर लिया हो तो उसको ध्यान दीजिएगा। तो सर ये हमारा पूरा पांचवे का बी, और इस तरीके से हमारा देखा जाए तो पूरा का पूरा पेपर सॉल्व हो जाता है ऑनर्स का। और जो भी क्वेश्चन अगर आपको लगता है कि सर, अगर आपको लगता है कि सर ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ है, तो ऐसे सिचुएशन में आपको क्या करना है सर, आप कमेंट में मैं या फिर अलग से पीडीएफ बना के डाल दूंगा। चलिए सर।